मित्रों नमस्कार, मैं हूं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। मित्रों आज हम मंदबुद्धि बालक के बारे में विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे, क्योंकि मित्रों यहां से आपकी exam CTET, UP TET, DElEd, B.Ed semester में एक प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो मित्रों यदि हम बात करें मंदबुद्धि के बालक किसे कहते हैं, तो मित्रों मंदबुद्धि के बालक हम ऐसे बालकों को कहते हैं जिनकी बुद्धि लब्धि 90 से कम होती है, ऐसे बालक को मंदबुद्धि के बालक कहते हैं। जो मंदबुद्धि के बालक होते हैं, सामान्य बालक व प्रतिभाशाली बालक की तुलना में इनकी बुद्धि लब्धि बहुत ज़्यादा कम होती है। तो मित्रों यदि हम बात करें परिभाषा की, तो परिभाषा देखिए मित्रों यहाँ पर है क्रो एंड क्रो महोदय के अनुसार ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि 70 से कम होती है उन बालकों को मंद बुद्धि वाले बालक कहते हैं। देखिए मित्रों क्रो एंड क्रो महोदय कहते हैं कि ऐसे बालक जिनकी बुद्धि लब्धि 70 से कम होती है, ऐसे बालक मंद बुद्धि वाले बालक होते हैं। और मित्रों जो 20 अंक का फासला बचता है 80-90, ऐसे बालक जो होते हैं मंदबुद्धि वाले, ऐसे बालकों को विशेष प्रशिक्षण देकर आप उन्हें सामान्य बालक की बुद्धि लब्धि से अधिक तक ले जा सकते हैं। इसलिए मित्रों क्रो एंड क्रो महोदय ने 70 से कम जो बुद्धि लब्धि वाले बालक होते हैं, ऐसे बालकों को मंदबुद्धि बालक की श्रेणी में रखते हैं। यहीं पर मित्रों दूसरी परिभाषा है पोलक एवं पोलक के अनुसार। देखिए मित्रों मंदबुद्धि वाले बालकों को हम क्षीण बुद्धि वाले बालकों की श्रेणी में हम नहीं रख सकते, जिनके लिए कुछ भी नहीं किया जा सकता, अपितु ये व्यवहार एवं व्यक्तित्व में काफी हद तक सामान्य के जैसे ही होते हैं। देखिए मित्रों यहाँ पर पोलक एवं पोलक की परिभाषा थोड़ी सी हटकर यह है कि पोलक एवं पोलक महोदय यह मानते हैं कि जो मंद बुद्धि वाले बालक होते हैं काफ़ी हद तक सामान्य बालक के जैसा व्यवहार करते हैं, इसलिए इनको मंद बुद्धि की बालक की श्रेणी में न रखकर क्षीण बुद्धि वाले बालक के जो मानते हैं मित्रों, इनका मानना है कि जो क्षीण बुद्धि वाले बालक होते हैं या मंद बुद्धि वाले बालक होते हैं, ऐसे बालक कुछ भी नहीं कर सकते, यह सभी अपना कार्य अभिभावक की सहायता से करते हैं, ऐसे बालकों को मंदबुद्धि बालक कहते हैं। और मित्रों दूसरी परिभाषा है American association on mental deficiency के अनुसार। देखिए मित्रों यह अति महत्वपूर्ण परिभाषा है, इसमें यह बताया गया है कि मानसिक मंदता से तात्पर्य सार्थक रूप से न्यून औसत बौद्धिक क्षमता जो समायोजनशील व्यवहार में कमी के साथ दिखाई पड़ती है से जुड़ी है, जो विकासात्मक अवधि में दिखाई पड़ती है। देखिए मित्रों American association on mental deficiency के अनुसार जो मानसिक मंदता है, जो मंद बुद्धि वाले बालक हैं, इसका मतलब यह है कि जो न्यून औसत औसत बौद्धिक क्षमता है, उनका जो समायोजनशील व्यवहार है इनमें कमी आती है। जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं, एक दूसरे से व्यवहार करना इनका बहुत कम होता है, एक किसी भी परिस्थिति में समायोजन स्थापित नहीं कर पाते हैं। ऐसे बालकों को मंदबुद्धि वाले बालक की श्रेणी में रखते हैं। और जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं मित्रों, इस परिभाषा के अनुसार यह कब दिखाई पड़ती है? जब बालक विकासात्मक अवधि में पड़ता है, यानी कि अधिकतर जब बालक विद्यालय में आता है तब इस अवधि में मानसिक मंदता अधिकतर पहचान में आती है। और मित्रों इसी के अनुसार देखिए मित्रों, American association on mental deficiency के अनुसार मंदबुद्धि बालक चार निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। इसको हम डिफाइन करेंगे नीचे, जिसमें मित्रों आपका पहला पॉइंट आता है सामान्य मंदता। देखिए मित्रों, सामान्य मंदता से क्या तात्पर्य है? ऐसे बालक की बुद्धि लब्धि बावन से सड़सठ के बीच होती है। बड़े बड़े होने पर इनकी बुद्धि लब्धि आठ से ग्यारह वर्ष के बालकों के बराबर होती है, फिर भी बाद में ये अपने दैनिक कार्यों में निपुण होते हैं। देखिए मित्रों, जो सामान्य मंदता है, सामान्य मंदता में जो बालक होता है इनका आईक्यू लेवल बावन से सड़सठ के बीच माना गया है। और यह बताया गया है कि जो इनकी जो इनका कार्य होता है, जो इनकी बुद्धि लब्धि होती है, ये लगभग सामान्य बालकों की तुलना में होता है। और जो बालक होते हैं आठ से ग्यारह वर्ष के बराबर के बालक की बुद्धि लब्धि लिए होते हैं। लेकिन मित्रों ये फिर भी इतनी बुद्धि लब्धि कम होने के बावजूद भी अपने दैनिक क्रियाकलाप, दैनिक कार्य कर सकते हैं, जैसे कपड़ा पहनना, खाना खाना, स्कूल जाना, अधिक समझाने पर ये समझ जाते हैं। अब मित्रों दूसरा पॉइंट आपके सामने आता है अल्पमंदता। अल्पमंदता ऐसे बालक की बुद्धि लब्धि छत्तीस से इक्यावन के बीच होती है। इनमें समायोजन में कमी होती है, फिर भी इन्हें रोजगार सिखाकर आत्मनिर्भर बनाया जा सकता है। देखिए मित्रों, जो अल्पमंदता वाले बालक हैं, ऐसे बालकों की बुद्धि लब्धि छत्तीस से इक्यावन होती है, कम होती है किससे? सामान्य मंदता वाले बालक की तुलना में। लेकिन फिर भी मित्रों इनमें देखिए समायोजन में कमी पाई जाती है, एक दूसरे बच्चों से समायोजन में कमी पाई जाती है, समाज में समायोजन में कमी पाई जाती है, विद्यालय में समायोजन में कमी पाई जाती है। इतने कमी होने के बावजूद भी यदि इन्हें जोर देकर सिखाया जा सके तो रोजगार सीखकर, कोई भी कार्य सीखकर, बैठे बैठे कार्य सीखकर, छोटा मोटा कार्य सीखकर इनको खुद के ऊपर खुद से निर्भर बनाया जा सकता है। अब मित्रों देखिए गंभीर मानसिक मंदता वाले बालक, जो यह तीसरा पॉइंट है। देखिए मित्रों ऐसे बालक की बुद्धि लब्धि बीस से पैंतीस के बीच होती है। ये अपने दैनिक कार्यों में ज़्यादातर दूसरों पर निर्भर होते हैं, बहुत सिखाने पर कुछ सीख सकते हैं। देखिए मित्रों जो गंभीर रूप से मानसिक मंदित बालक होते हैं, ऐसे बालक की बुद्धि लब्धि बहुत कम होती है, बीस से पैंतीस होती है।
ये अपने दैनिक क्रियाकलाप भी अधिकतर नहीं कर पाते, जैसे कि कपड़ा पहनना, खाना खाना। इसलिए दोस्तों ऐसे बालकों की सहायता करने के लिए उनके माता-पिता होते हैं जो उनके क्रियाकलापों में अधिकतर सहायता करते हैं। ऐसे बालक कुछ अधिकतर जोर देकर, ज़्यादा जोर देकर सिखाने पर ही कुछ सीख पाते हैं। तो मित्रों, अब मित्रों हम चौथे पॉइंट की बात करें तो गहन मंदता। गहन मंदता वाले बालक मित्रों ऐसे बालक की आईक्यू जो बुद्धि लब्धि होती है 20 से कम होती है, ऐसे बालकों को आजीवन देखरेख की जरूरत होती है और ये अल्पायु होते हैं। देखिए मित्रों, जो गहन मंदता वाले बालक होते हैं, ऐसे बालक की जो बुद्धि लब्धि होती है यह 20 से कम होती है। और मित्रों ऐसे जो बालक होते हैं अधिकतर विकृति युक्त बालक होते हैं और जो इनकी आयु होती है यह आयु भी बहुत कम होती है, यानी कि इनका जीवन काल बहुत कम समय के लिए भी होता है और इनको दोस्तों देखरेख की ज़्यादा ज़रूरत की महसूस की जाती है। अब मित्रों हम बात करें मंदबुद्धि बालक की विशेषताओं की, तो इसमें निम्नलिखित 16 विशेषताओं के बारे में हमने बताया है। इसमें पहला पॉइंट है मित्रों कम आईक्यू। जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं इनकी बुद्धि लब्धि कम होती है। और मित्रों जो बुद्धि लब्धि के अनुसार हमने चार वर्गीकरण कर भी करके भी हमने आपको बताया है। और मित्रों इनकी शारीरिक विकृति, मंदबुद्धि वाले बालकों की शारीरिक विकृति अधिकतर देखी गई है। यह दिव्यांग विकलांग बालक अधिकतर ऐसे होते हैं जो मंदबुद्धि होते हैं। और मित्रों समायोजन में कमी, यह विभिन्न परिस्थितियों में समायोजित नहीं हो पाते हैं। जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं कक्षा में समायोजित नहीं हो पाते हैं, समाज में समायोजन होने में इनको कठिनाई उत्पन्न होती है। अब मित्रों चौथा पॉइंट है अधिगम स्थानांतरण कमजोर। देखिए मित्रों जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं एक स्थान पर सीखा हुआ ज्ञान वह दूसरे स्थान पर अप्लाई नहीं कर पाते हैं, या हम कह ले जो ज्ञान एक तरफ से सीखते हैं वह दूसरों को नहीं सिखा पाते हैं, जिसे हम अधिगम स्थानांतरण कहते हैं। पांचवा पॉइंट है मित्रों कमजोर ग्रहण शक्ति, यानी कि इनके सीखने की जो क्षमता होती है यह बहुत कमजोर होती है, किसी भी विषय वस्तु को जल्दी नहीं पकड़ पाते हैं। अब मित्रों हम बात करें छठवें पॉइंट की परनिर्भरता। परनिर्भरता का मतलब ये अधिकतर दूसरों पर आश्रित होते हैं, माता पिता पर आश्रित होते हैं या समाज के या व्यक्ति के किसी भी अन्य व्यक्ति पर ये आश्रित होते हैं। अपना काम चलाने के लिए अधिकतर दूसरों पर आश्रित होते हैं, क्योंकि इनकी बुद्धि लब्धि बहुत कम होती है, कमजोर भी होते हैं। जो अधिकतर गहन मंदता वाले बालक होते हैं, ऐसे बालक लगभग पूरी तरह दूसरे पर आश्रित होते हैं। सातवां पॉइंट है कमजोर तार्किक चिंतन। देखिए मित्रों मंद बुद्धि वाले बालकों का जो तर्क वितर्क करने की क्षमता होती है, तर्कड़ा होती है या बहुत कमजोर होती है।
आठवां पॉइंट है मित्रों, अमूर्त चिंतन में कमजोर। जो मंद बुद्धि के बालक होते हैं या अमूर्त चिंतन यानी कि जो वस्तु नहीं दिखाई देती है, ऐसे वस्तुओं के बारे में चिंतन करने में इन्हें अधिकतर कठिनाई होती है। जैसे कि रेखा गणित के सवाल हो गए, विभिन्न सवालों जो कि तर्क के तर्क वितर्क वितर्क के माध्यम से रीजनिंग के सवालों को यह हल करने में इनको बहुत ज़्यादा कठिनाई महसूस होती है। नौवां पॉइंट है दोस्तों, संवेगों के कमजोर प्रकटीकरण। देखिए मित्रों, मंद बुद्धि के जो बालक होते हैं, जब ये विषय वस्तु को समझ ही नहीं पाएंगे तो ये अपने संवेगों का तुरंत प्रकटीकरण नहीं कर पाते हैं। दसवां पॉइंट है मित्रों, कमजोर स्मृति। इनकी जो स्मृति मेमोरी पावर होती है मित्रों, ये बहुत कमजोर होती है। सीखे हुए ज्ञान को जल्द ही भूल भूल जाते हैं जो मंदबुद्धि के बालक होते हैं। ग्यारहवां पॉइंट है कमजोर शब्द भंडार। इनका जो शब्द भंडार होता है यह बहुत कमजोर होता है। कमजोर शब्द भंडार का मतलब होता है मित्रों, यह किसी भी एक विषय वस्तु को एक किसी भी एक विषय वस्तु पर ज़्यादा देर नहीं बोल पाते हैं। अब मित्रों अगला पॉइंट है निम्न विद्यालय उपलब्धि। इनकी विद्यालय उपलब्धि मतलब यदि इनका औसत भारांक या औसत प्राप्तांक देखा जाए तो कमजोर होता है या कम होता है। तेरहवां पॉइंट है कमजोर साफ सफाई में कमजोर। देखिए मित्रों, जो मंदबुद्धि वाले बालक होते हैं या साफ सफाई पर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं और इन साफ सफाई में भी कमजोर होते हैं। चौदहवां पॉइंट है अवधारणाओं को समझने में ज़्यादा समय लेना। किसी भी जटिल अवधारणाओं को समझने के लिए जो मंदबुद्धि के बालक है यह ज़्यादा समझ ले समय लेते हैं, जल्दी इनको समझ नहीं आता है कोई भी कठिन विषय वस्तु। और मित्रों पंद्रहवां पॉइंट है अपना भी ध्यान रखने में लापरवाह। देखिए मित्रों, जो मंदबुद्धि के बालक होते हैं यह बालक अपना भी ध्यान रखने में लापरवाह ज़्यादा होते हैं। और मित्रों यहाँ पर सोलहवां पॉइंट है विश्वास में कमी। यह किसी भी विषय वस्तु पर या कोई भी कार्य में जल्दी विश्वास नहीं करते हैं, जो इनको सामने दिखाई देता है उसी पर यह अडिग रहते हैं। अब मित्रों हम बात करते हैं मंदबुद्धि बालकों की शिक्षा। तो मित्रों मंदबुद्धि बालकों की शिक्षा की बात करें तो इसमें पहला पॉइंट है प्रदर्शन विधि द्वारा। प्रदर्शन विधि मित्रों वह विधि होती है जिसके माध्यम से विभिन्न विषय वस्तुओं को सामने रखकर दिखाया जाता है, बताया जाता है, उसे हम प्रदर्शन विधि कहते हैं। आपने मित्रों प्रदर्शन मेल प्रदर्शनी मेला भी देखा होगा जहां पर आप विषय वस्तुओं को देखते हैं, जाकर खरीदते हैं। ठीक उसी प्रकार दोस्तों जो इनको सामने दिखाया जाता है उसे प्रदर्शन विधि कहते हैं। दूसरा पॉइंट है मैडम मांट मैडम मारिया मांटेसरी द्वारा एक प्रणाली निकाली गई है, मांटेसरी प्रणाली या इंद्रियों के प्रशिक्षण द्वारा विभिन्न अपने इंद्रियों के अनुभव के द्वारा यह सीख सकते हैं। जैसे गर्म ठंडा का अनुभव हम छू कर प्राप्त कर सकते हैं, देखने के बाद हम विषय वस्तुओं को समझ सकते हैं, ठोस, कठोर, नरम इत्यादि। तो मित्रों इंद्रियों के द्वारा हम विषय वस्तुओं को मंदबुद्धि वाले बालकों को समझा सकते हैं, दिखाकर समझा सकते हैं। यदि मित्रों बात करें, मैडम मारिया मांटेसरी ने अपना प्रथम विद्यालय 1907 ईस्वी में खोला, जिसका नाम था बच्चों का घर। यह मित्रों आपके एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है।
तीसरा पॉइंट है रोजगार देने वाली शिक्षा पर शुरू से जोर। देखिए मित्रों, जो मंदबुद्धि के बालक है, इसमें यह फोकस किया जाना चाहिए शिक्षक को कि यह किसी भी तरह से अपना रोजगार, रोजी रोटी चलाने के लिए शिक्षा पा ले, उतना यह सीख ले। इसीलिए दोस्तों शुरू से ही ऐसे बालकों पर जोर देना चाहिए। चौथा पॉइंट है इन्हें खुद के ख्याल रखने के लिए प्रशिक्षित करना। देखिए मित्रों, कुछ ऐसे गहन मानसिक मंदता वाले बालक हैं जो अपना ख्याल खुद से नहीं रख पाते हैं, ऐसे बच्चों को खुद से ख्याल रखने के लिए प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। पांचवा पॉइंट है मित्रों, इन्हें दैनिक जीवन के कार्यों जैसे नहाने, कपड़ा बदलने आदि में प्रशिक्षित करना। यानी कि मित्रों, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अपनी दैनिक क्रियाकलाप भी नहीं कर पाते हैं, ऐसे बच्चों को दैनिक क्रियाकलाप करने के लिए प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। छठवां पॉइंट है इन्हें सीखो और कमाओ जैसे रोजगार प्रशिक्षण देना। देखिए मित्रों, जो मंदबुद्धि के बालक हैं इनको इतना शिक्षा किसी न किसी न किसी प्रकार से एन के एन प्रकार दे दिया जाना चाहिए कि ताकि ये अपनी जीवन शैली चलाने के लिए, अपनी जीवन रोटी रोज, रोजी रोटी चलाने के लिए कमाओ और खाओ या कमाओ और रोजगार प्रशिक्षण जैसा देना चाहिए ताकि वह समाज में समायोजित हो सके और अपना ख्याल खुद भी रख सके। सातवां पॉइंट है मित्रों, विशिष्ट कक्षा। जो मंदबुद्धि के बालक होते हैं ऐसे बालकों के लिए विशिष्ट कक्षा का भी प्रावधान किया जाना चाहिए। अतिरिक्त कक्षाएं भी चलवानी चाहिए ताकि यह विषय वस्तुओं को सीख सके। तो मित्रों, यदि आपको प्रतिभाशाली बालक के वीडियो देखना है तो आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने हर एक ग्रुप में शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत मित्रों।